प्रिय विद्यार्थियों, भूगोल के द्वितीय वर्ष में प्रथम पेपर में हमने पूर्व में कृषि प्रदेशों के विषय में अध्ययन किया। कृषि प्रदेश क्या होता है, किस प्रकार की अपनी विशेषताएँ रखता है, उस संदर्भ में हम लोगों ने पूर्व में चर्चा की, की है। डेविड लेसी ने विश्व के तेरह कृषि प्रदेशों का विभाजन कर और उनका विभाजन का आधार के आधार आधार की विशेषताओं का विश्लेषण किया और विश्व की प्रमुख कृषि प्रदेशों का विभाजन किया। उसी प्रकार हम किसी क्षेत्र का उस, उसकी भूआकृति विशेषताओं के आधार पर, उसकी जलवायु के आधार पर और उसकी विशिष्ट विशेषताओं के आधार पर भी विभाजन करते हैं। इसी संदर्भ में, इस संदर्भ में संयुक्त राज्य अमेरिका में कृषि प्रदेशों का विभाजन किया जा रहा है। संयुक्त राज्य अमेरिका कृषि वहाँ के तापक्रम, वहाँ की मात्रा, भूआकृतिक मिट्टियों की दशाएँ, तुषार रहित दिनों की प्राप्तता अधिकारों से प्रभावित होता है। वहाँ विस्तृत भूक्षेत्रों पर यांत्रिक कृषि की जाती है। क्षेत्र बहुत बड़ा है, विशाल देश है, इसलिए आधुनिक कृषि की जाती है, जिसमें मशीनों, ट्रैक्टरों, हार्वेस्टरों, थ्रेसरों आदि यंत्रों का प्रयोग किया जाता है। रासायनिक उर्वरकों का भी काफ़ी प्रयोग किया जाता है, कीटनाशकों का भी काफ़ी प्रयोग किया जाता है। सिंचित क्षेत्र भी अधिक है, इस प्रकार बड़े पैमाने पर मशीनों का प्रयोग किया जाता है। तकनीकी और विज्ञान के प्रयोग ने यहाँ पर कृषि को बहुत अधिक विकसित कर दिया है। देश की कुल भूगोल कुल भूमि की 24 प्रतिशत पर कृषि की जाती है। विभिन्न प्रदेशों में भौगोलिक और आर्थिक परिस्थितियों के अनुसार भिन्न भिन्न कृषि फ़सलों का उत्पादन किया जा रहा है। देश की कृषि भूमि को विभिन्न फ़सलों के आधार पर कुछ कृषि पेटियों में बांटा जा सकता है। ये पेटियाँ अटलांटिक सागर तक और 100 डिग्री पश्चिम देशांतर के मध्य अवस्थित हैं। यदि हम यूएसए का, संयुक्त राज्य अमेरिका का नक्शा देखें तो अधिकतर कृषि प्रदेश इसकी मध्य रेखा से पूर्वी क्षेत्र में अधिक विस्तृत है, लेकिन अमेरिका ने अपनी भौतिक विशेषताओं के साथ साथ मानवीय विशेषताओं का भी भरपूर उपयोग किया, तकनीकी का भरपूर उपयोग किया और विश्व पूरे देश में अलग उनकी विशेषताओं के आधार पर अलग अलग कृषि प्रदेशों का विभाजन किया। उसी संदर्भ में हम यूएसए के कुछ कृषि प्रदेशों का विश्लेषण कर रहे हैं। पहला जैसे बसंतकालीन कृषि प्रदेश। बसंतकालीन कृषि प्रदेश संयुक्त राज्य अमेरिका का बसंतकालीन गेहूँ का क्षेत्र प्रेरीज के उत्तरी भाग में डकोटा, मेंटोना, मोंटाना, मिनेसोटा प्रांतों में फैला है। यह प्रदेश दक्षिण में मक्का की पेटी से प्रारंभ होकर प्रारंभ होकर उत्तरी सीमा तक चला गया। यहाँ बसंत काल में गेहूँ बोया जाता है। मिनेसोटा राज्य के अधिकांश भाग पर गेहूँ की कृषि होती है। इसके समीप ही कोलंबिया पठार प्रदेश अवस्थित है, जहाँ पर बसंत तथा शीत दोनों कालों में गेहूँ उगाया जाता है। यहाँ से अधिकांश गेहूँ निर्यात कर दिया जाता है। मक्का की दूसरी है मक्का की पेटी कॉर्न बेल्ट विश्व के काफ़ी प्रसिद्ध कृषि प्रदेशों में मक्का की पेटी के विषय में अध्ययन किया जाता है। विश्व के विभिन्न क्षेत्रों में कृषि प्रदेशों की विशेषताओं में मक्का की पेटी का अवलोकन किया जाता है। यहाँ अमेरिका ने अपनी मक्का की पेटी का वितरण आधुनिक तरीके से किया है और उसी विशेषताओं का अवलोकन करने के लिए, उसकी मूल्यांकन करने के लिए विश्व के विभिन्न राष्ट्रों के कृषि वैज्ञानिक, कृषि अर्थव्यवस्था के लोग अमेरिका में आकर इस चीज़ का विश्लेषण करते हैं।
यह समस्त थल क्षेत्र का 10 प्रतिशत भाग पर फैला है। इस पेटी के अंतर्गत आने वाले मक्का उत्पादक राज्य Pennsylvania, Kentucky, Connecticut, Missouri, Illinois, Indiana, Ohio, Kansas और नेब्रास्का है। इस पेटी में बड़े पैमाने पर कृषि यंत्रों का प्रयोग करने के लिए आवश्यक समतल भूमि मिलती है। यहाँ फार्मों का औसत आकार 200 एकड़ तक मिलता है। इसके साथ ही उर्वरा मिट्टी तीन मास तक गर्म दिनों और गर्म रातों की ऋतु है। 50 सेंटीमीटर से 10 सेंटीमीटर तक वर्षा के कारण मक्का का उत्पादन काफ़ी तेज़ी से होता है। तीसरी इनकी शीतकालीन गेहूँ का प्रदेश है। जलवायु की विशेषताओं के आधार पर उत्तरी और दक्षिणी भागों में इन्होंने गेहूँ की विस्तृत खेती करती है। जब शीत ऋतु पड़ती है तो यह प्रदेश उत्तर से खिसक कर दक्षिण क्षेत्र में विस्तृत हो जाता है। तो टेक्सास और उसके आसपास शीतकालीन गेहूँ उगाया जाता है। तो यह जो पेटी है जिसको हम शीतकालीन गेहूँ का प्रदेश कहते हैं। इसके अलावा दूसरा है तंबाकू उत्पादक क्षेत्र। तंबाकू यूएसए की प्रमुख फसलों में से एक है। मध्य वर्जीनिया प्रांत में आधुनिक तरीके से तंबाकू की खेती की जाती है और उससे विभिन्न प्रकार के उत्पाद जो है उनका निर्माण किया जाता है। ट्रक फार्मिंग कृषि, ट्रक फार्मिंग कृषि आधुनिक कृषि का एक विशेष प्रयास है और विशेष योगदान रहा है। विश्व में अधिकांशतः विकसित राष्ट्रों ने आधुनिक तरीके से ग्रीन हाउस गैसों ग्रीन हाउस हाउस वाले घरों में आधुनिक कृषि करते हैं और वहाँ फल, सब्जी, फूल आदि उगाकर शीत ट्रकों के द्वारा या वायुयानों के द्वारा पूरे क्षेत्र में पहुँचाया जाता है। उसी संदर्भ में यूएसए के अपलेशन के पेडिमेंट वाले एरिया में या कैलिफोर्निया स्टेट्स में ट्रक फार्मिंग की जाती है।
तो प्यार प्रिय विद्यार्थियों, ये कुछ विशेष कृषि प्रदेशों के विषय में हम लोगों ने आपके सामने समक्ष चर्चा करी और यह बताने का प्रयास किया कि अमेरिका एक औद्योगिक या सेवा उत्कृष्ट राष्ट्र है, लेकिन यहाँ कृषि को भी प्राथमिकता के आधार पर आधुनिक तरीके से, विस्तृत तरीके से अधिक उत्पादन तकनीकी का को अपनाकर की जाती है। यहाँ की कृषि प्रदेशों की विशेषताएँ का विषय मैंने पहले भी कहा कि प्राकृतिक के साथ साथ मानवीय उत्कृष्टता का भी उदाहरण हम लोग इन कृषि प्रदेशों में देख सकते हैं। तो विश्व में यूएसए के कृषि प्रदेश उनकी भौतिक विशेषताओं के आधार पर विभाजित किया गया है। इस वीडियो में इतना ही, अगले में हम और आपके सामने चर्चा करेंगे। धन्यवाद।